संस्कृत भाषा के सुधी जिज्ञासुओं, आज मैं डॉक्टर नीलमणि त्रिपाठी चंद्रा इंस्टीट्यूट के ऑनलाइन क्लास में आप सभी भाइयों बहनों का स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, आज आपके सामने बहुत जोरदार PRACTICE SET लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। टाइम हो गया बेटा, मैं आ गया हूं। सभी भाई बहन जल्द से जल्द आ जाएं। कृष्ण कुमार जी, अर्चना जी, नेहा राय जी, वर्षा पांडे जी, अर्चना शुक्ला जी, आशुतोष भैया जी, मेरे सभी ब्रांच के अशोक भैया बलिया से हैं। जितने भी मेरे भाई बहन हैं जल्द से जल्द आ जाएं बेटा, जल्द से जल्द आ जाएं, जल्द से जल्द आ जाए, जिससे किसी भी प्रकार का किसी भी कोई क्वेश्चन आपका छूटने न पाए। ठीक है, चलिए चलिए जल्द से जल्द आ जाइए, जल्द से जल्द आ जाइए बेटा। शुभ संध्या भैया, शुभ सभी को शुभ संध्या। चलिए देखिए, हम लोग शुरू करते हैं आपके पूरे जो है संस्कृत में जो टेट से संबंधित, सुपर टेट से संबंधित और शिक्षण से संबंधित भी दो चार प्रश्न जो आते हैं उसको भी लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। तो आप सभी भाई बहन जल्द से जल्द जो है उपस्थित हो जाएं और प्रश्नों की श्रृंखला पर आप ध्यान दें। देखिए मित्रों, जैसा कि हमारा पहला प्रश्न है, कादयो मावसाना अस्पर्शाः। कादयो मावसाना अस्पर्शाः का मतलब है बेटा क आदयो, क आदयो म अवसाना, म अवसाना। देखिए मेरे मित्रों, आपको बताना चाहूंगा कि ये आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, बिल्कुल फ्री में सभी भाइयों एवं बहनों के लिए बिल्कुल फ्री क्लास है, यूट्यूब पर आपके लिए दी जा रही है। ज्यादा से ज्यादा मेरे भाई बहन संस्कृत से जुड़ सकें, संस्कृत से परीक्षा को तो पास करें ही, अध्यापक अध्यापिका बने ही, एक संस्कृत जगत का जो है आप उत्थान भी करें। ये संस्कृत भाषा देखिए संस्कारित भाषा है, संस्कार सिखाने वाली भाषा है बेटा, इसलिए आप जो है इसको अवश्य पढ़ें और अपने भाइयों एवं बहनों को, जो गरीब मेरे भाई बहन हैं उन तक भी ये पहुंचे, इसलिए यूट्यूब पर ये फ्री क्लास दी जा रही। चलिए, कादयो मावसाना अस्पर्शाः, क से म तक के लेकर के सभी व्यंजन वर्ण 25 वर्ण होते हैं। ये 25 वर्ण हैं, इन 25 वर्णों को स्पर्श व्यंजन कहा गया है। तो कादयो मावसाना स्पर्शाः, ये बहुवचन लगाया गया। यणो अंतस्थाः, यणो अंतस्थाह, यण वर्ण जो होते हैं उनको अंतस्थ वर्ण कहा गया है। ओस्माण सलोस्माण, सल प्रत्याहार में जितने वर्ण आते हैं उनको सलोस्माण कहा गया है। यण प्रत्याहार में चार आते हैं, य व र ल, ये चार हमारे कौन वर्ण है? अंतस्थ वर्ण है। और हमारे जो है मित्रों ये आपके स्पर्श व्यंजन कितने हैं? पच्चीस हैं। उस व्यंजन स ख श ह, ये हमारे क्या हो गए? उस व्यंजन चार उष्म हो गए, चार अंतस्थ हो गए और पच्चीस हमारे स्पर्श। यही संस्कृत में कुल तैंतीस व्यंजन है हमारे मित्रों, तैंतीस व्यंजन, ठीक है। तो पहले का जवाब है आपका बी बिल्कुल सही है। सभी भाई बहन मेरे जितने भी हैं लाइव, सभी भाई बहन बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। सभी भाइयों बहनों का बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल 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 सही जवाब है बेटा, बिल्कुल सही जवाब। दीपा ललित, रेणु मिश्रा, बबली, प्रिंसी यादव, सुषमा, संजो, आदर्श सिंह जी, आशुतोष झा नमः संस्कृताय भैया, अमिता यादव जी नमः संस्कृताय, सभी को नमः संस्कृताय। सभी भाइयों बहनों का नाम लेना इतना जल्दी संभव नहीं है। सर जी अक्सर क्लियर नहीं दिख रहा, अक्षर क्लियर नहीं दिख रहा। अच्छा चलिए थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और बड़ा कर लेते हैं। अब दिखाई दे रहा है बेटा? अब बताइए, अब तो दिखाई दे रहा है ना? चलिए ठीक है। अब दूसरे प्रश्न पर आ जाइए। जिह्वा मूलीय वर्ण होते हैं, जिह्वा मूलीय वर्ण। देखिए अगर हम बात करें यहां पर जिह्वा मूलीय वर्ण की, तो ये होता है आह क, आह ख, इति कखाभ्याम, कखाभ्याम, कखाभ्याम शब्द ये आपका द्विवचन है। तो क और ख दो आपके जिह्वा मूलीय वर्ण हैं, लेकिन जिह्वा मूलीय चिन्ह जो होता है एक ही होता है। जिह्वा मूलीय एक है लेकिन जिह्वा मूलीय वर्ण दो हैं, ये ध्यान दीजिएगा। जिह्वा मूलीय वर्ण पूछेगा तो वर्ण दो हैं और जिह्वा मूलीय एक है। जिह्वा मूलीय एक है, उपधमानीय एक है और एक अनुस्वार है तथा एक विसर्ग है। तो एक अनुस्वार, एक विसर्ग, एक जिह्वा मूलीय और एक उपधमानीय को लेकर के चार अयोगवाह हो गए बेटा। लेकिन जिह्वा मूलीय वर्ण हमारे क भी है और ख भी है। क के भी पहले अर्ध विसर्ग लगा है, ख के पहले भी अर्ध विसर्ग लगा है, इसलिए आप जो है किताबों में जो छपा है थोड़ा सा उस पर ध्यान दीजिएगा।
क्योंकि कहा गया अह क अह ख इति कखाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सदसो जिह्वा मूलीय। अह प अह फ इति पफाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सदसो उपधमानीय। तो हमारा जो है उपधमानीय वर्ण भी दो है और जिह्वा मूलीय भी वर्ण दो हैं। जिह्वा मूलीय एक है, उपधमानीय एक है, लेकिन जिह्वा मूलीय बेटा वर्ण हमारे दो हैं और उपधमानीय वर्ण भी दो हैं। ठीक है मित्रों? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ तो इसमें दो होगा, जिह्वा मूलीय वर्ण हमारा दो हो जाएगा बेटा। चलिए इसके बाद तीसरा प्रश्न देखें, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। आपको मैं क्लास में भी अक्सर जाता हूं तो पहले यही पढ़ाता हूं। खरो विवारा श्वासा अघोखाश्च, खर विवार श्वास घोष, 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 खर विवार श्वास घोष। तो देखिए खर प्रत्याहार में वर्ग का पहला अक्षर, दूसरा अक्षर और स ख स आता है। तो यहां पर स ख स नहीं दिया है, यहां पर दिया है पहले दूसरे वर्ण का, पहले दूसरे वर्ण का क्या होता है? विवार श्वास और अघोष प्रयत्न होता है, बाह्य प्रयत्न है ना। बाह्य प्रयत्नस्त्वेकादशधा विवारः संवारः श्वासो नादो घोषो या घोषो अल्प प्राण महाप्राण उदात्त अनुदात्त स्वरितश्चेति। वेरी गुड वेरी गुड बेटा, सभी का सभी भाइयों बहनों का बिल्कुल सही जवाब है यार मेरे दोस्त। हाँ रेणु मिश्रा जी बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब है। विवेक जो है राय औरैया से हैं भैया। चलिए भैया बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ संध्या भैया, सभी को शुभ संध्या, सभी को शुभ संध्या। चलिए मेरे दोस्तों जल्द से जल्द आप जो है इसी प्रकार से बढ़ते जाए और मैं अपने प्रश्नों को भी बढ़ाता चल रहा हूं। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत लोग भूल कर देते हैं। स्वर लगाया, विसर्ग लगाया जाता है, विसर्ग लगाया जाता है। जैसे मेरे दोस्तों देखिए राम है, राम में र धन आ है और उसके बाद म धन अ है, म धन अ है, ठीक है। अब जैसे राम लिखते हैं तो इसमें अ में विसर्ग लगाते हैं। जैसे आपने हरि लिखा, हरि में र में ई है, भानु लिखा, भानु में ना में उ है। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो विसर्ग हमेशा स्वर के बाद में लगाया जाता है, विसर्ग हमेशा व्यंजन के पहले लगाया जाता है, गलत है। स्वर के पहले लगाया जाता है, गलत है। स्वर के बाद में लगाया जाता है, स्वर के बाद में। विसर्ग हमेशा स्वरों के बाद में होता है बेटा, ये ध्यान रखिएगा।
और ये जैसे विसर्ग है, विसर्ग का आधा हम इसका मिटा दें, ये तो पूरा मिट गया यार, आधा इसका मिटाएं, आधा, और आधा जो है इसका मिटाएं, ये तो यही चिन्ह बचता है ना। अर्ध विसर्ग जो होता है वह व्यंजन के पहले लगाया जाता है, और कौन व्यंजन? वह है क और ख। क और ख के पहले अगर आधा विसर्ग हो गया तो वही आपका जिह्वा मूलीय हो गया, और सेम वही चिन्ह है आपका अगर प और फ के पहले हो गया दोस्तों, तो मेरे भाई एवं बहनों ये जो है आपका क्या हो गया, उपधमानीय हो गया। तो आप इसमें कंफ्यूजन मत करिएगा, ठीक है। हाँ, वेरी गुड वेरी गुड, सभी भाइयों एवं बहनों का बिल्कुल सही जवाब है। शिवजी पंडित अयोध्या से हैं। व्यंजन के बाद में नहीं लगता, व्यंजन के बाद में नहीं लगता बेटा, ये ध्यान रखिएगा। स्वर के बाद में हमेशा विसर्ग लगता है। विसर्ग कहाँ लगता है? स्वर के बाद में लगता है मेरे दोस्त। मेरे सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट संधि ये भी है, पिछले साल सुखार्थ पूछा गया है, जैसे इस साल संभावना है मारतंड में कौन संधि है। अब देखिए मार्त धन अंड, मार्त धन अंड। अब यहां पर देखिए बेटा, त में हमारा अ है और इसके बाद में अंड में अ है, यहां पर दोनों होकर के दीर्घ हो जा, हो जाना चाहिए था, लेकिन यहां पर जो है यह सकंधगण में पठित है। यहां सकंधादिश पर रूपम वाच्यम, सकंधादिशु पर रूपम वाच्यम, पर रूपम वाच्यम। ये वार्तिक जो है जो हमारे लिखे हैं कात्यायन जी, तो कहा जो है मार्त में जो त में अ है इसकी क्या हो जाएगी, टी संज्ञा हो जाएगी। अचोन्त्यादि टी, अचोन्त्यादि टी से बेटा इसकी टी संज्ञा हो जाएगी, और टी संज्ञा का फल है कि गायब हो जाएगा। तो बच्चा मार्त त में हलंत हो गया और अंडा है इसलिए बल गया मारतंड। तो इसमें आपकी पररूप देखिए, पर वाला, पर माने बाद में अ है, यही अ जाकर के त में मिल जा रहा है, तो पर रूपम, पर माने बाद वाला रूप हो जाए तो वही हमारा क्या है, पररूप संधि है। तो ये पररूप संधि का उदाहरण है बेटा, इसको आप ध्यान दीजिएगा। ये जो है दीर्घ का अपवाद है ना, ये पररूप संधि है, पररूप संधि है, पररूप संधि है, ठीक है। सकंधादिश पररूपम वाच्यम, जैसे पतत धन अंजलि ही पतंजलि ही है, जैसे सक धन अंधो बराबर सकंधो है, कर्क धन अंधो बराबर करकंधो है, हलस धन ईसा बराबर हलीसा है, मनस धन ईसा बराबर मनीषा है मेरे दोस्तों।
तो आप इनको ध्यान रखिएगा, विवेक जी और अय्या से हैं, बहुत बहुत धन्यवाद भैया। सीबी पंडित अयोध्या जी वेरी गुड हाँ सकंध करकंध मारतंड पतंजलि, बिल्कुल बिल्कुल वेरी गुड बहुत सही बहुत सही, बिल्कुल आप सही दिशा में जा रहे हैं, बहुत अच्छी तैयारी आपकी है सभी भाइयों बहनों की। ठीक है तो आप इसको ध्यान रखिएगा, इसको आप जो है हाईलाइटर कर लीजिए अपने कॉपी में, इसको नोट कर लीजिए। पतंजलि ही है, हदीसा है, मनीषा है, मारतंड है, सकंदो है, करकंदो है, ये अच्छा है, सकंधादि गण में पठित वर्णों की टी संज्ञा हो जाती है। या सकंधादि गण में पठित टी संज्ञक वर्ण का पररूप संधि हो जाता है, पररूप एक आदेश हो जाता है। तो इसमें क्या हो जाएगा बेटा? आपका सी उत्तर सही हो जाएगा। फिर देखिए, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, जगत धन नाथ जैसे पिछले बार आया है, सत धन जन सज्जन। ये जगत धन नाथ में देखिए न हमारा क्या है, अनुनासिक है। ये पांचवा वर्ण जो होता है उसको क्या बोलते हैं, अनुनासिक। यरोनुनासिका अनुनासिको वा, यरो यरोनुनासिका के अनुनासिको वा, यरोनुनासिके अनुनासिको वा, यरोनुनासिके अनुनासिको वा। तो कहा यर प्रत्याहार के बाद में अनुनासिक वर्ण आए, अनुनासिक वर्ण आए तो यर के स्थान पर भी अनुनासिक हो जाता है। तो यर है, यर का मतलब है हा वर्ण को छोड़ करके सभी व्यंजन आ जाएँगे, हा वर्ण को छोड़ करके सभी व्यंजन आ जाएँगे भैया ना। देखिए मतलब ये है यर प्रत्याहार का मतलब हाय वरट से शुरू करेंगे, हाय वरट, हाय वरट से शुरू करेंगे यहाँ से लेकर के, तो यह हा छूट गया और वहाँ सख सर हल, तो सक्सर के र तक जाएँगे। इसका मतलब है ह को छोड़ करके सभी व्यंजन। तो इसमें त आया है, त के बाद में अनुनासिक वर्ण न दिया है तो त के स्थान पर भी न हो जाएगा और बन जाएगा जगन्नाथ। अनुनासिक संधि है बेटा, एक और संधि हो जाएगी अनुनासिक संधि, अनुनासिक संधि। छठवां का जस तो नहीं होगा यार मेरे बॉस। हाँ चंदन जी बिल्कुल सही जवाब है। अंकिता विजय जी, ब्रजेश जी बिल्कुल बिल्कुल भैया। सर मेरा नेम नहीं ले रहे उदित नारायण जी, क्यों नहीं ले रहे भैया? कोई आपसे दुश्मनी थोड़ी है यार, जल्दी जल्दी इतना आप लोग कमेंट करते हैं <laughs> कि मैं आपका नाम नहीं ले पाता हूं, ठीक है। तो आप इसको अन्यथा में न ले मेरे सभी भाई बहन है, ठीक है। हाँ सभी मेरे भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं, बिल्कुल बिल्कुल सभी भाइयों बहनों का सही जवाब है। आप इसी प्रकार सेटा की धरती से गुरु जी को चरण स्पर्श प्रणाम। चलिए बेटा ठीक है, बहुत बहुत आशीर्वाद है आपको, शुभकामना है कि आप जो है मास्टर बन करके हमारे सामने आए। चलिए इसके बाद बेटा देखिए आपका सातवां प्रश्न है, सप्तर्षय में समास है।
अब सप्तर्षय में समास देखिए, आप संख्या देख करके इसमें सप्तर्षय नहीं सप्तर्षय है, संख्या देख करके इसमें आपको नहीं लगाना है सप्तर्षय। ये सप्तर्षि ऋषि होते हैं ना, सात ऋषियों का समाहार, सप्त च ते ऋषयः, सप्त च ते ऋषयः, सप्त च ते ऋषयः, ते ऋषयः वे ऋषि, सप्त जो सात ऋषि, सात ऋषियों का समाहार है, तो ये आपका तत्पुरुष समास है बेटा। सप्त च ते ऋषयः दिक् संख्ये संज्ञायाम, दिक् संख्ये संज्ञायाम सूत्र है। कहा संज्ञावाची समूह पद अगर दिया है बाद में और उसके पहले संख्या है तो वहां पर कौन समास हो जाएगा मेरे दोस्तों? बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत सही, बहुत सही जवाब है आपका। सेवन का सी, सी कहां से हो गया यार? द्विगु समास नहीं होगा, क्या होगा? तत्पुरुष होगा बेटा। हाँ तत्पुरुष, ए ए विकल्प सही है बिल्कुल। अयोध्या वाले भाई साहब बिल्कुल सही जवाब है। मेरे जो भी भाई बहन दूसरा जवाब दे रहे हो अपना सही कर ले, इसमें आपका तत्पुरुष समास है, ठीक है। चलिए चलिए बढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए बेटा, बढ़ते रहिए। दीपा यादव जी आजमगढ़ से, सभी जगह की मेरी जितनी भी ब्रांचें हैं मेरे चंद्रा संस्थान की, सभी भाइयों बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद है। और देखिए मैं सभी उन अध्यापक बंधुओं को भी धन्यवाद देता हूं जो आप लोगों को पढ़ा रहे हैं। इतना अच्छी आपकी तैयारी है, मैं सभी को साधुवाद देता हूं। सभी अध्यापक बंधुओं को हृदय से जो है आभार व्यक्त करता हूं कि मेरे भाइयों एवं बहनों की इतनी बढ़िया तैयारी करवाए हैं। यार देखिए मैं सब जगह तो नहीं पहुंच सकता हूं बेटा, लेकिन जितने भी मेरे विद्वान भाई बंधु हैं जिनसे भी आप पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा आप पढ़े हैं, बहुत अच्छा पढ़े हैं। हमारे जो है अध्यापक इतने विद्वान हैं कि आपको क्या बताएं। ठीक है, तो सभी भाइयों बहनों का बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। संस्कृत की जगह अंग्रेजी हो गया है, क्या करेक्शन हो सकता है? अब बेटा करेक्शन नहीं होगा, ठीक है, अब करेक्शन नहीं होगा। मेरा भी नाम लें गुरुजी, हाँ तन्मय सिंह, हाँ चलो बेटा चलो, ठीक है ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए अब आगे चलते हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा? सप्त च तेरे सप्तर से जल्दी जल्दी बढ़े बेटा। फिर है जलजाक्षी, जलज माने होता है जलज इव अक्षिणी, जलज इव अक्षिणी, जलज इव, कहा जलज माने कमल के समान, जैसे घन इव श्याम, घन इव श्याम, घन इव श्याम आप कर सकते हैं घन श्याम। और जलज इव यक्षिणी, जलज इव अक्षिणी यस्यासा, जलज इव यक्षिणी यस्यासा, कमल के समान नेत्र हैं जिसके। तो बहुव्रीहि भी कर सकते हैं और कर्मधारय भी हो जाएगा बेटा, ठीक है। तो अब देखिए ये हमारा समास जो होता है वो विग्रह पर डिपेंड करता है। जलज इव यक्षिणी, जलज इव यक्षिणी, जैसे घन इव श्याम, बादल के समान काला, वैसे ही जलज इव यक्षिणी, कमल के समान नेत्र, तो कर्मधारय हो गया। ये चूंकि पहला पद हमारा क्या हो गया, ये आपका उपमान पूर्व पद है ना, उपमान है, उपमान। देखिए प्रकृति जो होता है, जो प्राकृतिक होता है, जो प्राकृतिक आया है उसका मतलब होता है बेटा उपमान। प्राकृतिक माने उपमान, और जो शरीर से संबंधित है उसका मतलब हुआ उपमेय, ठीक है। तो यहां अक्षिणी हमारी अक्ष, अक्ष माने नेत्र होता है ना, और जलज माने कमल है, तो कमल हमारी अक्षिणी शरीर है। सर मेरा नाम शशि, हाँ ठीक है बेटा, हाँ तो ये जो है इसमें कर्मधारय के ज्यादा चांस है, ठीक है। और अगर आप ऐसे करेंगे जलजह इव यक्षिणी यस्यासा, कमल के समान नेत्र है जिसके, तो क्या हो जाएगा, ठीक है। विकल्प में दोनों हो तो, अगर बेटा विकल्प में दोनों होगा तो ये जो है पहली बात तो इसमें दोनों विकल्प देना चाहिए, और नहीं तो आप कर्मधारय लगाइए, ठीक है, कर्मधारय, क्योंकि कमल आ, एक अन्य पद प्रधानो बहुव्रीहि होता है, तो कमल के समान नेत्र वाली और कोई बहुत हो सकती है। जैसे चार भुज वाले चतुर्भुज तो भगवान विष्णु है, पंचमुखी तो जो है भगवान हनुमान जी है, चतुर्मुख जो है ब्रह्मा जी है, दशानन जो है रावण है, तो एक ही अन्य पुरुष है ना। लेकिन यहां कमल के समान जो है सुंदर नेत्र वाली तो कई हो सकती है, ठीक है शैलेश जी। चलिए चलिए बेटा, मेरा भी नाम ले भैया मनोज यादव। <laughs> चलिए ठीक है, पढ़ाने दो नाम में क्या रखा है। चलिए ठीक है बेटा, सभी का नाम ले रहा हूं। चलिए अब आगे देखिए, कर्मधारय हो गया ना। फिर आगे देखिए, कर्मधारय और बहुव्रीहि दोनों समास हैं, इसमें आप जो है संदेह न करें, ठीक है। जलज इव यक्षिणी यस्यासा अगर आप करेंगे तो वही बहुव्रीहि हो जाएगा, और जलज इव यक्षिणी करेंगे तो आपका कर्मधारय हो जाएगा, ठीक है। समास विग्रह पर डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे निरत्यय है, निरत्ययम है, निर्गत है अत्यय यस्य सह, बहुव्रीहि हो गया, और अत्यय नाम अभाव निरत्ययम आपका जो है बेभाव हो गया। तो ये जो है आपके विग्रह पर डिपेंड करता है। जैसे पठ धन अक्ता में क्या बनेगा, अब देखिए बेटा, कुछ हमारी सेट धातुएं होती है, सेट सेट का मतलब होता है सधन इट, मतलब इट के साथ उनमें, उन धातुओं में इट का आगम हो जाता है। जैसे पठ धातु है, पच धातु है, खाद धातु है, हस धातु है, याच धातु है, ठीक है। इन धातुओं में इट का आगम हो जाता है और इट का आगम हो जाता है तो त्वा के जगह पर इत्वा हो जाता है। जैसे पठ में त्वा जुड़ेगा तो पठित्वा बनेगा, पठत्वा नहीं बनेगा, ये बनेगा। पच में बनेगा तो पचित्वा बनेगा या पक्त्वा बनेगा, खाद में बनेगा खादित्वा है, हस में हसित्वा है, याच में याचित्वा है, ठीक है। तो कुछ हमारी जो है सेठ धातुएं हैं जिनमें कि इट का आगम हो जाता है, ठीक है बेटा। चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे भाइयों और बहनों को। अभी आपकी संख्या मैं आपको एक बार कहूंगा, एक बार कहूंगा, केवल 900 के लगभग संख्या है यार, कम से कम जो है 2000 पहुंचना चाहिए बेटा, 2000 मेरे भाई। चलिए चलिए, बढ़ते रहिए इसी प्रकार से। आप देखिए मेरे भी शरीर में तभी उमंग आता है जब आप मेरे भाई बहन जो है मेरा साथ देते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा बेटा, पठित्वा हो जाएगा। वैसे आप अंदाज के लिए, चूंकि टेट सुपर टेट माने इत्वा पठित्वा त्वा त्वा आए तो समझ जाइए, पठित्वा है, नीत्वा है, भूत्वा है, गत्वा है, चित्वा है, पात्वा है या पीत्वा है। हाँ, तो इस प्रकार से त्वा त्वा जाता है तो आप समझ जाइए कि क्या है वहां पर अक्त्वा प्रत्यय है। और अक्त्वा प्रत्यय देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कहा अक्त प्रत्यय का वर्तमान काल में प्रयोग होने पर किस विभक्ति का प्रयोग होता है या कौन सी विभक्ति होती है? देखिए ये आपको कारक में बताया गया है, अक्तस्य वर्तमाने, अक्तस्य च वर्तमाने। देखिए हमारा अक्त अक्तवतु निष्ठायाम, अक्ता अक्तवतो निष्ठायाम सूत्र होता है। अक्त और अक्तवत इन दोनों प्रत्ययों की निष्ठा संज्ञा होती है और ये दोनों भूतकालीन क्रिया के अर्थ का बोध कराने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, भूतकालीन। लेकिन दिया है कि अक्तस्य च वर्तमाने, च माने और, वर्तमाने माने वर्तमान में। देखिए वर्तमाने में सप्तमी विभक्ति है ना, वर्तमाने वर्तमान में अगर अक्त प्रत्यय का प्रयोग किया गया है तो वहां पर षष्ठी विभक्ति होती है। जैसे राज्ञाम राज्ञाम पूजितः बुद्ध। वह बुद्ध जो राजाओं के द्वारा पूजे जाते हैं। कौन बुद्ध? कहा वह बुद्ध जो राजाओं के द्वारा पूजे जाते हैं। तो क्या हो जाएगा बेटा इसमें? हाँ वेरी गुड, षष्ठी विभक्ति हो जाएगी। अक्तस्य च वर्तमाने सूत्र के द्वारा षष्ठी विभक्ति होगी। बहुत सही जवाब है। रंजना जी, अभिषेक जी, भावी शिक्षिका, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अरे यार मेरे भाई बहन, आप लोग तो शिक्षक है ही हैं, इतना बढ़िया जवाब दे रहे हो <laughs> कि हम स्वयं मात खा जा रहे हैं। हमारे जो है उत्तर देने से पहले ही आप सब बता देते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद अगला देखिए बेटा, ग्यारहवां प्रश्न देखिए, काटे आस्ते में किस प्रकार का आधार है? देखिए आधार हमारा तीन होता है। वैषयिक का मतलब जिसका बौद्धिक संबंध होता है, बौद्धिक संबंध होता है। एक होता है आधेय और दूसरा होता है आधार। आधेय माने पुस्तक है और आधार माने मेज है। मेज क्या है? आधार है। और पुस्तक क्या है? आधेय है। जैसे अगर हम पीलर कह दें कि पीलर पर छत टिका हुआ है तो पीलर क्या है? छत का आधार है। ठीक है, तो आधेय का आधार के साथ जब बौद्धिक संबंध होता है तो मैं सही कहे। औपश्लेषिक का मतलब भौतिक होता है। भौतिक माने मानव निर्मित, मानव निर्मित, मानव निर्मित वस्तुएं भौतिक हैं। अभिव्यापक का मतलब सब जगह हो, हो। जैसे हरि व्यापक सर्वत्र समाना, हरि व्यापक सर्वत्र समाना। जैसे हरि है, ईश्वर है, ईश्वर कण कण में विद्यमान है, वैसे अभिव्यापक तो यहाँ कटे कट माने होता है चटाई, वह चटाई पर बैठता है तो चटाई बेटा मानव निर्मित है, इसलिए इसका औपश्लेषिक है। ठीक है, चलिए फिर बारह पर आ जाइए। आधेय है, पुस्तक मेज पर है। देखिए अभी जो मैंने बताया जो है आपको, पुस्तक मेज पर है, इस वाक्य में आधेय है। क्या आधेय है? जिस पर रखा जाता है वो आधार होता है, जिस पर कोई वस्तु टिकती है वो आधार होता है, और जो वस्तु टिकाई जाती है वह आधेय होता है। तो पुस्तक क्या हो जाएगा? आधेय हो जाएगा। चलिए बढ़ते चलिए, तेरहवां प्रश्न देखिए, सह माम पश्यते, सह माम पश्यते, अहम आवाम वयम माम। यहां देखिए सह जो है प्रथमा में है, माम द्वितीया में है, और क्रिया जो है ये इसके अनुसार लगी है। हमने बताया था 121 को आप 311 में चेंज कर दीजिए। एक माने कर्ता है तो कर्ता सह का क्या हो जाएगा? तेन तृतीया में हो जाएगा। अब माम का प्रथमा में क्या हो जाएगा? अहम। अब हमारी क्रिया अहम के अनुसार लगेगी। अहम जो है उत्तम पुरुष एक वचन का है, तो हमारी मुख्य जो मूल धातु है दृश्य धातु है। दृश्य धातु में यक प्रत्यय जोड़ेंगे तो दृश्य बनेगा। दृश्यते दृश्यते दृश्यन्ते दृश्य से दृश्य से दृश्यध्वे दृश्य दृश्यावहे दृश्यामहे, ये दृश्य तेन अहम दृश्य। कर्ता में तृतीया हो जाएगी, कर्म में प्रथमा हो जाएगी, और क्रिया बेटा कर्म के अनुसार लगेगी मेरे भाई। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब है, क्रिया कर्म के अनुसार लगेगी। चलिए आगे चलिए, चौदहवां देखिए, आत्मनेपदी। आत्मनेपदी की क्रिया प्रयुक्त होती है। आत्मनेपदी की क्रिया कहां पर प्रयुक्त होती है? कर्तृवाच्य में, बताइए कि कर्मवाच्य में, कि भाववाच्य में, कि बी और सी, कर्मवाच्य और भाववाच्य दोनों में, दोनों में। ये देखिए हमारी आत्मनेपद की क्रिया जो होती है, ते एते अंते, ते एते अंते, ये ध्यान रखिएगा बेटा। जैसे पठ धातु में यक प्रत्यय जुड़ा तो यक में क का लोप हो जाता है, बचा हमारा पठ्य। जैसे गम धातु में जब जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? गम्य बनेगा ना। तो गम्यते गम्यते गम्यन्ते भूयते भूयेते भूयन्ते दृश्यते दृश्यते दृश्यन्ते पठ्यते पठ्येते पठ्यन्ते। तो देखिए हमारी आत्मनेपदी की क्रिया कर्मवाच्य और भाववाच्य दोनों में, अर्थात विकल्प आपका डी सही होगा मेरे दोस्त। बहुत सही जवाब है, बहुत सवाल। अनुक्त कर्ता में विभक्ति होती है। अनुक्त का मतलब होता है बेटा <clears throat> जैसे वह पुस्तक, देखिए साधारण भाषा में बता रहा हूं आपको, बिल्कुल सरल भाषा में, बहुत उलझाऊ नहीं है। वह पुस्तक पढ़ता है और उसके द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, उसके द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है। मैं जानता हूं मेरे भाई बहन कि आप लोग बीटेक वाले भी बहुत हैं। अब जैसे आप किसी बात को समझिए, वह पुस्तक पढ़ता है, वह पुस्तक पढ़ता है, यहां पर मतलब यह है कि पुस्तक वह अपने आप पढ़ रहा है और उसके द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, यानी किसी ने कहा है। जब कहने वाला कोई दूसरा है तो वही अनुक्त होता है, वही अनुक्त है जिसके ना उक्त है यानी नहीं थी अनुक्त, जिसके विषय में ना कहा जाए। तो जबकि यहां पर भी पुस्तक उसके द्वारा पढ़ी जाती है, लेकिन किसी के कहने पर। जैसे मान लीजिए पिताजी नहीं पढ़े हैं, पेपर वाला पेपर दिया तो पिताजी ने कहा बेटा पेपर पढ़ो, जब पेपर पढ़ो कहा गया तो उसके द्वारा पेपर पढ़ा गया, यानी किसी के कहने पर पढ़ा गया। इसलिए बेटा क्या हो जाएगा वहां पर, तो अनुक्त कर्ता में हमेशा तृतीया विभक्ति होती है। कर्तृकर्णयोस तृतीया। अनुक्त कर्ता की विभक्ति क्या होती है? तृतीया होती है मेरे बॉस। हाँ बिल्कुल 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 मेरे भाइयों बहनों, बिल्कुल सही जवाब है। प्रियंका जी, गुड़िया जी, अखिलेश यादव जी, नीलम जी, भगवान जी, स्नेहलता जी, चंदन जी, शालिनी जी, ज्योति जी, बिल्कुल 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 भाइयों बहनों, हाँ तृतीया होती है भैया, तृतीया होती है। सालू जी, नीतू जी, दया जी, बिल्कुल बिल्कुल कल्पना जी, बिल्कुल सही जवाब है यार, सही जवाब है, बिल्कुल सभी भाइयों का सही जवाब है, <coughs> बिल्कुल सही। चलिए आगे चलते हैं। तीस प्रश्न पूरे हैं। अनियत लिंग का उदाहरण है। अनियत माने लिंगाधिक्य मात्रेक्ष। अनियत का मतलब है लिंगाधिक्य मात्रेक्ष, लिंग मात्र की अधिकता में। अनियत का मतलब जिसका लिंग निश्चित ना हो, जैसे तट है, तटी है, तटम है, नट है, नटी है, नटम है। आ? ये पुल्लिंग में भी है, स्त्रीलिंग में भी है, नपुंसक लिंग में भी प्रयोग हो रहा है, यानी इसका लिंग निश्चित। नियत माने निश्चित, अनियत माने जो निश्चित ना हो भैया, समझ रहे हैं ना? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जो निश्चित, नियत माने समझ रहे हैं, नियत आपकी सही है कि नहीं? हाँ नियत माने निश्चित, नियत माने निश्चित। हाँ दोस्तों, हाँ सही नियत रख करके पढ़ो बेटा तो ये क्या हो जाएगा? तट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब है। फिर आ जाइए, कौन सा प्रत्यय समाप्ति अर्थ में शब्दों के पहले जोड़ा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट देखिए, प्रत्यय प्रत्यय परस्य कहा गया है। प्रत्यय परस्य। प्रत्यय का प्रयोग हमेशा बाद में होता है बेटा। प्रत्यय का प्रयोग हमेशा बाद में होता है। प्रत्यय का प्रयोग हमेशा बाद में, लेकिन कहा गया दुनिया में संस्कृत जगत में बहुच एक ऐसा प्रत्यय है, बहुच बहुच, जो कि किसी भी शब्द के पहले जोड़ा जाता है और ईसद समाप्ति अर्थ में जोड़ा जाता है, बहुच प्रत्यय। कौन प्रत्यय है? बहुच। ये किसी भी शब्द के पहले जोड़ा जाता है। वैसे प्रत्यय हमेशा जो है, जैसे आप देख लिए, माता गुरुतरम भूमे पिता उच्चतरम च खात। माता गुरुतरम भूमे पिता उच्चतरम च खात। और कुछ है फिर लास्ट में है, चिंता बहुतरे तृणात। चिंता, चिता दहत निर्जीव कह चिंता जीव समेत। देखिए बेटा, ऐसा है कि चिता जो होती है वो मुर्दे को जलाती है, लेकिन चिंता जो होती है वो सजीव को जलाती है। तो बहुतरी का मतलब बहुत अधिक। चिंता जो होती है वो तृण से भी, घास से भी दुर्बल होती है। तो ये बहुत प्रत्यय हो जाएगा। फिर आगे आ जाइए अठारहवें पर, जंगमह। जंगमह का विलोम है बेटा, विलोम भी कभी कभी पूछा जाता है। अस्थावर प्राणी और जंगम प्राणी। अस्थावर, हाँ इसका विलोम क्या होगा? अस्थावर, बिल्कुल सही। अजंगम नहीं होगा, स्थिर। जंगम माने हमें आप हैं, चलने फिरने वाले, यहां वहां विचरण करने वाले। तन्मय सिंह सर जी एग्जाम्पल भी बताएं, क्या है का बेटा? जैसे जो है उसका एग्जाम्पल था बेटा बहुतरी, बहुतरी, चिंता बहुतरी तृणात, चिंता बहुतरी तृणात। अब यहां बहुतरी में देखिए बहुच प्रत्यय है, बहुच प्रत्यय है, बहुतरी शब्द है ना, तो तरी के पहले बहुच प्रत्यय लगा है तन्मय जी। बिल्कुल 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 सही जवाब है भैया। अरे यार मेरे सभी भाई बहन बिल्कुल बढ़िया है, सभी भाइयों बहनों का बिल्कुल सही जवाब है, कोई किसी से कम नहीं है। अब देखिए ये आ भी चुका है, आया है प्रश्न की बताइए कि नहीं, मकड़ी का पर्यायवाची नहीं है। अच्छा नहीं पूछा है इसमें, मकड़ी का पर्यायवाची नहीं है। मरकटकह माने भी मकड़ी होता है, लोता माने भी मकड़ी होता है, उर्णनाभा माने भी मकड़ी होता है, मकर माने मछली होता है, ठीक है। मरकटकह, मरकटकह माने जो है मकड़ी होता है, लोता माने भी मकड़ी होता है, उर्णनाभ माने ऊन के तरह जैसे ऊन बिनते हैं वैसे जाल बनता है। तो ये जो है मकरह नहीं होगा। पूछा है कौन पर्याय नहीं है ना, बिल्कुल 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 उन्नीस का एक ऐसे होगा यार, हाँ डी होगा, डी होगा। पूछा है बेटा इसमें कि कौन नहीं है। देखिए आप इसमें गच्चा खा सकते हैं, इसलिए नहीं और है पर ध्यान दीजिए। अभी संख्या हमारे संतोषजनक नहीं है भैया, आप जैसा चाहें वैसा करें। बिल्कुल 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 मेरे भाइयों बहनों, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सभी भाइयों बहनों का बिल्कुल सही जवाब है। तो मकड़ी देखिए, लूता माने भी मकड़ी है, उड़नाभा माने भी मकड़ी है, ठीक है। चलिए तो इस प्रकार से आप ध्यान दीजिएगा इसको, बिल्कुल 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 सही, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। चलिए चलिए अब आगे देखिए, बीसवां प्रश्न है हमारा। गुरुवोह रूप बनता है, गुरुवोह रूप बनता है, गुरुः गुरुम गुरुः गुरुम गुरुणा गुरवे, गुरोह गुरोह गुरौ हे गुरो, गुरोह गुरोह गुरौ हे गुरो, गुरो गुरु होगा बेटा यहाँ, हे गुरु, गुरोह गुरुम गुरुणा गुरवे, गुरोह गुरोह गुरौ हे गुरो, गुरोह गुरुम गुरुणा गुरवे, गुरोह गुरोह गुरौ हे गुरो, गुरोह गुरुम गुरुणा गुरवे, गुरोह गुरोह गुरौ हे गुरो, भानुः भानुं भानुना भानवे, भानुः भानुः भानौ हे भानु, गुरुः गुरुम गुरुणा गुरवे, गुरो ह गुरो ह गुरो हे गुरो, भानु भानु भानुना भानवे। भानु भानु भानौ हे भानु, शत्रु शत्रुम शत्रुना शत्रवे। शत्रु शत्रु शत्रौ हे शत्रु, साधु साधुम साधुना साधवे। साधु साधु साधौ हे साधु। तो गुरु गुरुम गुरुणा गुरवे, गुरोह गुरोह गुरौ। आ? तो गुरुवो, फिर देखिए द्विवचन में आ जाइए। गुरु गुरु गुरुभ्याम गुरुभ्याम। गुरुभ्याम गुरुवो गुरुवो गुरु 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 गुरुभ्याम गुरुभ्याम। गुरुवोह गुरुवोह षष्ठी और सप्तमी दोनों में बनता है बेटा। षष्ठी और सप्तमी बी और सी, पंचमी नहीं। देखिए, या तो पंचमी में या तो फिर ये डिस्टर्ब कर दिए, गुरोह हो गया। यहाँ बेटा गुरोह है, भला। गुरोह है, गुरुवोह नहीं। गुरोह, ये गलत छप गया है। तो इसमें गुरोह में देखिए, गुरोह गुरोह, पंचमी और षष्ठी दोनों में है ना तो ये विकल्प आपका सही है। गुरोह होगा, गुरुवोह ही बनता है। गुरुवोह बनता है, लेकिन वो षष्ठी सप्तमी के द्विवचन में बनता है। गुरु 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 भ्याम गुरु भ्याम गुरु भ्याम गुरु वोह गुरु वोह गुरु। षष्ठी सप्तमी बनता है, ठीक है? हाँ तो चलिए बेटा, बिल्कुल बिल्कुल। सर, यूपी टेट फार्म में संस्कृत की जगह, अरे यार कोई बात नहीं, चलो बाद में देखते हैं। फिर देखिए बेटा, हो जाएगा, कोई बात नहीं है। फिर पच धातु का सही रूप है, पच में अक्ता जुड़ेगा बेटा तो क्या होगा? पक्व रूप बन जाएगा। कोह <clears throat> कोह चूह सूत्र से। च के स्थान पर क हो जाएगा, पक्व बन जाएगा, कोह चूह सूत्र से, ठीक है, पक्व हो जाएगा। पाँच धन अक्त बराबर पक्व। उन्नीस से निन्यानवे तक की संख्याएँ क्या होती हैं? देखिए, स्त्रीलिंग होती है। ये एक वचनांत होती है और स्त्रीलिंग होती है। एक वचनांत एक वचनांत और स्त्रीलिंग में होता है बेटा, ठीक है। उन्नीस से लेकर के निन्यानवे तक की संख्याएँ, बिल्कुल बिल्कुल। अरे यार, विंशति है विंशति है, त्रिंशति है, चतुर्विंशति है, पंचाशत है, षष्ठी है, सप्तति है, तो ये सब क्या है, स्त्रीलिंग में होता है, ठीक है। हाँ चलिए आगे चलिए, आगे आ जाइए तेईस पर, दनादन बिल्कुल फटाफट बढ़ते चलिए। देखिए शिक्षण का प्रश्न है बेटा, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त प्रश्न है। कहा यह शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है? शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है कौन? शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है?
नहीं, गद्य होगा यहाँ, गद्य। गद्य शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है। देखिए पाठ्य पुस्तक भी गद्य शिक्षण की विधि है, पंचपदीय विधि भी है, व्याख्या विधि भी है, ये अन्वय विधि तो ये काव्य की विधि है, ठीक है। ये देखिए सबसे उपयुक्त विधि है पंचपदीय विधि। इसमें जो है प्रस्तावना, प्रस्तावना, सामान्य, प्रस्तावना, सामान्यीकरण, सामान्यीकरण, तुलना, तब समीक्षा और मूल्यांकन। पांच चीजें होती हैं, इसको पंचपदीय विधि इसीलिए कहा गया है। ये हर्बर्ट नाम के एक जो है मनोवैज्ञानिक थे, हर्बर्ट। हर्बर्ट ने अपने शिष्यों को जो है इन्हीं पांच प्रणालियों से शिक्षा दिया और इन्हीं से शिक्षा देने की वजह से बेटा इसका नाम हर्बर्टी पड़ गया। ये क्या हो गया? हेलो, ए, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया? हर्बर्टी पड़ गया। तो बच्चे मोबाइल देखे पड़ जाते, बैटरी खत्म। देखिए बेटा कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम में आ गई है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। जासन पास बुलाओ तुरंत, माइक बंद करिए। तकनीकी प्रॉब्लम से जो है, चलिए देखिए हर्बर्टी है तो ये जो है पंचपदीय या इसी को हर्बर्टीय, हर्बर्टीय विधि भी कहा जाता है। गद्य शिक्षण की सबसे बेटर विधि मानी गई है। पंचपदीय प्रस्तावना है, सामान्यीकरण है, तुलना है, समीक्षा है और मूल्यांकन है। ये पांच चीजें हैं बेटा जिसके कारण जो है, ठीक है, हर्बर्टी मेथड। चलिए संख्या कम हो गई है इनकी, क्यों सर मुझे लाकर याद होता है फिर भूल जाते हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, हर्बर्टी विधि है। फिर इसके बाद देखिए चौबीसवां प्रश्न, अभिज्ञान शाकुंतलम का नायक है। जल्दी जल्दी आपको बताएंगे, आप लोग बहुत जल्दी भागने लगते हो यार। अभिज्ञान शाकुंतलम का नायक कौन है? दुष्यंत है। अभी आपके सारे प्रश्न बचे हैं, वापस शुरू, वापस शुरू, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। सर मेरा कमेंट नहीं दिखता है, गिरीश कुमार दिखता है यार। चलिए जल्दी आ जाइए। फिर इसके बाद पच्चीसवां प्रश्न है, दीर्घ सूत्रे विनश्यते। देखिए इस पर कथा है, कभी आपको बताएंगे।
जिसके लंबे लंबे सूत्र होते हैं वह बहुत जल्दी नष्ट हो जाता है। चार ब्राह्मण हैं, कन्नौज जाते हैं शिक्षा ग्रहण करने, वहां से लौट करके आते हैं। एक जो है व्यक्ति के यहाँ जो है निमंत्रण मिलता है, निमंत्रण में उनको सेवई मिलती है। सेवई आप जानते हैं, सेवई में लंबे लंबे सूत्र हैं। वह बिना किताब के कोई काम नहीं करते थे। किताब उठाए, किताब में लिखा था दीर्घ सूत्री विनश्यति। दीर्घ सूत्री माने आलस्य से युक्त होने वाला, बहुत जल्दी नष्ट हो जाता है। लेकिन उन्होंने ज्यादा पढ़ लिया था, तो ज्यादा पढ़ने वाला जो है ऐसा करता है। तो दीर्घ सूत्री माने वो सोचा कि जो लंबा होता है बहुत जल्दी नष्ट हो जाता है, इस सेवई को मैं खाऊंगा तो मैं भी बहुत जल्दी नष्ट हो जाऊंगा। समझ रहे हैं ना? हाँ, तो दीर्घ सूत्री का मतलब आलस्य की बात वहां थी बेटा, दीर्घ सूत्री विनश्यते। ठीक है, चलिए, तो ये कहां से? महाभारत से लिया गया है। कहां से लिया गया है? महाभारत की सूक्ति है ये। छब्बीसवां में देखिए, पाणिनि का जन्म हुआ, कहां पर हुआ था? पाणिनि का जन्म सालातुर में हुआ था। पाणिनि के पिता का नाम पणिन था, माता का नाम दाक्षी था। <clears throat> पणिन और दाक्षी, इनका जन्म सालातुर में हुआ। इनकी रचना अष्टाध्यायी है। अष्टाध्यायी में लगभग चार हजार सूत्र हैं। ठीक है, फिर आ जाइए सत्ताईस पर, ये बहुत महत्वपूर्ण है। देख, गंगा के पवित्र तट पर, गंगा के पवित्र तट पर विराजमान नगरी काशी है। अनुवाद कीजिए, इसका संस्कृत में अनुवाद है। तो गंगा के माने गंगायाह पवित्र तट पर, यहां सप्तमी हो जाए, पवित्र तटे, गंगायाह पवित्र तटे, यही है, सब में नहीं दिया है। <coughs> गंगायाह पवित्रे तटे विराजमाना काशी नगरी अस्ति। गंगायाह तटे या गंगायाह पवित्रे तटे, अब तट का विशेषण है पवित्र, तो तट में अगर हमारी जो है सप्तमी है तो उसमें भी सप्तमी हो जाएगी। तो गंगायाह पवित्रे तटे, गंगा के पवित्र तट पर काशी नगरी विद्यमाना अस्ति, विद्यमान है। कहा भू धातु का लोट लकार मध्यम पुरुष, लोट लकार, लोट लकार आज्ञा में होता है बेटा। देखिए आपको फटाक से दसों लकार बता रहे हैं। लल्ले, लुल्रे, ले लो, लल्ली लुल्ली ले लो, लल्ली लुल्ली ले लो। अब यार इसी में सब में एक बार ट जोड़ दो, सब में ट जोड़ दो भैया, सब में ट जोड़ दीजिए, सब में ट जोड़ दीजिए। ये छह लगा रहे आपके बन गए छह लकार। लल्ली लुल्ली ले लो, बस लल्ली लल्ली में यार जल्दी जल्दी में भी देख लो, लल्ली लुल्ली ले लो। ये लल्ली में ला है, ला में ट जोड़े तो लट बन गया, लिट बन गया, लुट बन गया, लिट बन गया, लेट बन गया, लोट बन गया, लेटा लोटा, हाँ ये बन गया। अब इसके बाद जो अंतिम का है इसको काट दो, अब अंग जोड़ दो, क्या जोड़ दो, अंगा जोड़ दो, अंगा जोड़ दो, इसमें भी, इसमें भी अंगा जोड़ दीजिए, इसमें भी अंगा जोड़ दीजिए। देखिए बेटा ऐसा है, एक दिन के जो है टैंकर भर दूध पी लेने से कोई जो है पहलवान नहीं होता है। तो मेरे दोस्तों आपको परीक्षा जो है पास करना है, इसलिए आप सरल से सरल ट्रिक के बेस पर भी देखें तो आप तुरंत लगा दें। तो ये हो गया लंग हो गया, लिंग हो गया, लुंग हो गया, लिंग। तो लकार कितने हैं, दस हैं। अब देखिए लकार दस हो गए। पठत पठत लोट लकार में लोट हमारा आज्ञा के लिए होता है, आज्ञा के लिए लोट है। भवतु भवताम भवंतु भव। देखिए तीन अक्षर की अगर कोई धातु का रूप बन रहा है तो जो सबसे छोटा होता है वह जो है मध्यम पुरुष एक वचन का होता है, तो ये भव है, ठीक है। वैसे आपका भवतु भवतः भवंतु भव भवतम भवत भवानी भवावह भवामह रूप बन जाएगा बेटा, ठीक है। हाँ जबरदस्त ठीक है। भू धा, कोई भी धातु हो, लंग लका, मतलब लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में सबसे छोटा जो बचता है वह जो है मध्यम पुरुष एक वचन का हो, होता है बेटा। सुई लगा दूंगा, <laughs> चलो कोई बात नहीं। चलिए फिर अगला देखिए उनतीसवां। हाँ निम्नलिखित में कंठ वर्ण है। अब इसको नहीं बताएंगे, बहुत सरल है, आप बताइए। हमने कहा था कि कंठ वर्ण माने कंठ से उच्चारण होने वाला। अकोह विसर्जनीयानाम कंठ एचो यसानाम तालो। सर जी मुझे जो बहुत डर लग रहा है पेपर से पास हो। अरे यार जो डर गया सो मर गया यार, डरना नहीं चाहिए, मनुष्य हो यार, क्यों डरते हो भाई? न रहो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ नाम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो।
रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं, काम कितना है कठिन हो। मेरे दोस्त सुन लो इस लाइन को, काम कितना है कठिन हो किंतु उकताते नहीं, काम कितना है कठिन हो। हौसला बुलंद रखो, मन के हारे हारे है, मन के जीते जीत। अरे यार चंद्रा में पढ़ रहे हो, परेशान मत हो मेरे बेटा, मैं ये दावे के साथ कह रहा हूं, आप जहां हैं बहुत अच्छी जगह पर हैं, ठीक है, परेशान न हो आप, निश्चित रूप से जो है ईश्वर की कृपा होगी तो सफलता आपको मिलेगी। तो बताइए कंठ वर्ण कौन है, बताइए। मैं ज्यादा कहता हुआ नहीं हूं, समझ रहे हैं ना, इसलिए जो है आप परेशान ना हो, ठीक है। फिर देखिए कहा कंठ वर्ण है, कंठ वर्ण कौन है बताओ बेटा। निम्नलिखित में से कंठ वर्ण है क ख ग अकोह विसर्जनीया नाम कंठ। देखिए क ता मु द ओ, क ता मु द ओ, ये ट्रिक समझ लीजिए आप। क से कंठ हो गया, ता से तालु हो गया, मुंह से मूर्धा हो गया, द से दंत हो गया, ओ से ओष्ठ हो गया। कता मु द ओ, क ता मु द ओ, कता मु द ओ, कता मु द ओ, कता मु द ओ, क ता मु द ओ, क ता मु द ओ, क ता मु द ओ, कता मु द ओ, कता मु द ओ, कता मु द ओ, कता मु द ओ। अब इसके बाद बेटा देखिए ये कवर्ग कर दीजिए, कवर्ग है, फिर चवर्ग है, फिर टवर्ग है, फिर तवर्ग है, फिर पवर्ग है, सीरियल से। मेरे दोस्त बहुत जल्दी आपको उच्चारण स्थान आ गया। कवर्ग का उच्चारण स्थान कंठ है, चवर्ग का उच्चारण स्थान तालु है, टवर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धा है, तवर्ग का उच्चारण स्थान दंत है, पवर्ग का क ता मु द ओ, क ता मु द ओ, क ता मु द ओ। कटका मटका का कुर्ता है सर, बहुत अच्छा लग रहा है। अरे यार मोहन चतुर्वेदी क्यों ऐसा कर रहे हो भाई, चलिए ठीक है, समझ रहे हैं ना। हाँ देखिए तो कता मु द ओ, ये आप ध्यान रखिए, क ता मु द ओ, क ता मु द ओ, और शुरू से ऐसा लिख दिए कवर्ग चवर्ग टवर्ग तवर्ग पवर्ग। समझ में आ गई बात। आप फिर देखिए लास्ट प्रश्न है बेटा आपका, अड़सठ की संस्कृत है।
देखिए अष्ट और अष्टा दोनों बनता है, इसलिए अष्ट षष्ठी और अष्टा षष्ठी दोनों बनेगा। अष्ट षष्ठी अष्टा षष्ठी ये दोनों रूप है, इसलिए आपका ये सही होगा, ठीक है। हाँ, तो मैं अपने सभी भाइयों और बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, बहुत बहुत जो है धन्यवाद, और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं, गंगा जमुना और सरस्वती मैया से प्रार्थना करता हूं कि मेरे सभी भाई बहन सफल होंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आपको पर डे प्रैक्टिस मिलती रहेगी बेटा, आप परेशान ना हो, चंद्रा साथ में है आपके, समझ रहे हैं ना, परेशान ना हो, नौकरी तो हाथ में आपके आएगी ही, ठीक है। इसी वाणी के साथ मैं सभी को शुभकामनाएं देते हुए अपने वाणी को विराम देता हूं। चलिए, नमः संस्कृताय, नमो नमः संस्कृत मित्राणि।